हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही आसान एयर बलून बनाना सिखाने वाला हूँ। इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ एक एक ए फोर साइज शीट चाहिए होता है। जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बनाया था, मैं एक साफ ए फोर साइज शीट से बनाता हूँ, पर आप किसी भी शीट से बना सकते हैं, चाहे तो वो आपकी एक नोटबुक की शीट हो या किसी भी शीट से। सबसे पहले आपको एक स्क्वायर शीट चाहिए होती है। अगर आपकी मान लीजिए जैसे मेरी रेक्टेंगल शीट है, तो अगर आपको उसे स्क्वायर बनाना है, उसके एक बहुत ही आसान तरीका है। सबसे पहले जो ये कॉर्नर है ऊपर का, उसे ऐसे नीचे लाइए और एक ऐसे ट्रायंगल बना लीजिए और देखिए कि ऊपर से ऐसे एकदम ये तिकोना हो। फिर इधर से भी एकदम मिला लीजिए जैसे मैंने मिलाया है, ध्यान से देख के मिलाइए और फिर ऊपर से एक बार ऐसे दबा दीजिए, फिर नीचे से एक बार ऐसे पकड़िए, फिर ऐसे करके अपना हाथ आराम से लेके जाइए और इधर से ऐसे दबा दीजिए। फिर जब ये ऐसे दब जाए तो ऐसे पूरा ऐसे दबा दीजिए। अब आप देख सकते हैं हमारा ये पूरा बन चुका है। अब इसके बाद हमें ऐसे ये पलटना है और इसे देखिए ये है, तो ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तो ये ऐसे फोल्ड करिए। वैसे तो ये तरीका बाकी लोगों को याद होता है, जैसे आपको नहीं पता इसलिए मैं आपको सिखा देता हूँ। अब आप देखिए आगे से ये एकदम मिल चुका है। कुछ लोग ऐसे ही फाड़ लेते हैं, जो लोग ऐसे फाड़ने में माहिर होते हैं वो ऐसे कर सकते हैं, पर जैसे आपको नहीं आता, यहाँ पे ऐसे फोल्ड करें और ऐसे फाड़ लीजिए। आपको ये तरीका नहीं आता तो आप एक स्केल से भी फाड़ सकते हैं। ये ऐसे लीजिए, फिर ऐसे लाइन से मिला लीजिए अपने स्केल को। अब जैसे मैंने मिला लिया तो ऐसे ये फाड़ना शुरू कर दीजिए। देखिए ये पूरा फट चुका है। अब आप वो पेपर किसी और चीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं या आप इसे हटा सकते हैं। अब देखिए हमारा ये अब स्क्वायर पेपर बन चुका है। अब इसके बाद ये यहाँ पे एक लाइन है, तो आप देख सकते हैं, नज़दीक से दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे एक कैसे लाइन बन चुकी है। अब हमें इस तरफ भी ऐसे करके एक लाइन बनानी है। इसके लिए भी आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ये जहाँ पे ऐसे लाइन है यहाँ पे हमें इसे ऐसे मिलाना है, ये कॉर्नर्स को ऐसे मिला लिया, ठीक है। फिर अब इसके बाद यहाँ इस कोने पे भी ध्यान दे, फिर जब इस कोने को ऐसे कर लीजिए, ऐसे दबा दीजिए, फिर ऐसे पकड़, एक बार दबाने के बाद दूसरे कोने पे भी ध्यान दीजिए। अब ये जैसे हो चुका, देख रहे हैं आप, इधर का भी हो गया। अब दोनों को ऐसे पकड़ के आप मिला दे या फिर सीधा ऐसे करके कर दीजिए। अब आप देख रहे हैं ऐसे बन चुकी है इधर एक प्लस, या ऐसे देखेंगे तो क्रॉस। अब इसके बाद हमें ऐसे बीच में भी बनाना है। अब बीच में बनाने के लिए भी वही तरीका है, ऐसे इन कॉर्नर्स को ऐसे मैच करें। ये ऐसे फोल्ड करा आधे में, फिर इधर से भी मिला लीजिए। अब इसे ऐसे फोल्ड कर दीजिए। अब देखिए ये हो चुका है। अब बहुत आसान है। अब इसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं करना है। कुछ लोगों को ये समझ नहीं आता है, इसलिए मैं आपको थोड़ा और नज़दीक से दिखाऊंगा। देखिए जैसे यहाँ पे ऐसे है, तो अब करना क्या है, सबसे पहले ये, ये कॉर्नर पकड़िए, ऐसे ऐसे उसके अंदर अपना ऐसे अंगूठा घुसा दीजिए। घुसाने के बाद ऐसे ऐसे करिए, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तो ऐसा बनेगा। तो इधर से ऐसे थोड़ा सा और फोल्ड कर दीजिए ताकि आराम से हो जाए। देखिए ऐसा बनेगा। फिर उसे आप नीचे रख के आराम से ऐसे फोल्ड कर दें। देखिए अब ये मेरा ऐसे हो गया है। अ, अगर आपका मिला नहीं है तो ऐसे आराम से मिला लीजिए, ऐसे ऐसे अंदर से देखिए ऐसा दिखेगा। फिर दूसरी साइड भी हमें यही करना है। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। अब ये ऐसे पकड़े, देखिए आज दूसरा तरीका है, ऐसे मिला लिया, इस साइड से मिला लिया, फिर इस साइड से ऐसे फोल्ड कर दे और उसके बाद ऐसे कर दो। देखिए बिल्कुल मुश्किल तरीका नहीं है। अब आप देख सकते हैं हमारा एक ट्रायंगल तैयार हो गया जिसके अंदर का ऐसा दिखेगा कुछ कुछ ऐसा। फिर इसके बाद आपको करना क्या है, ये ऐसे लीजिए, ये वाला या कोई भी ले सकते हैं। सबसे पहले मैं ये वाला ले रहा हूँ। इसे ऐसे मिलाना है ऊपर से। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो मैं थोड़ा ज़रा जूम कर रहा हूँ। अब देखिए ऐसा है, तो ये इधर से ऐसे कोने से मिलाना है। ये मैंने मिला लिया, देख सकते हैं आप, ये ऐसे मिल गया, अच्छे से ये मिला लिया। अब देखिए ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अब करना क्या है, दूसरे साइड से भी ऐसे ऐसे भी आप कर सकते हैं। इधर से ऐसे मिलाया हमने, देखिए ऐसे मिला लिया। फिर ये ऐसे करना है, फिर ये इधर से ऐसे दबा दीजिए। देखिए दब गया, ये कितना अच्छा लग रहा है। अब दूसरी साइड भी हमें यही करना है। ऐसे यहाँ से मिलाया, फिर ऐसे ये फोल्ड कर दिया। देखिए ये हो चुका है। अब दूसरी साइड से भी यही करना है। देखिए ये मिलाया हमने और ये हो गया। देखिए अभी हमारा इतना बना है, हमारा आधे से ज़्यादा बन चुका है। अब हमें करना क्या है, ये जो ऐसे कॉर्नर है उसे ऐसे बीच में लाना है। ऐसे बीच में लाइए। देखिए आपको कई बार ऐसे उठता है। एक तरीका तो होता है आप ऐसे स्केल से कर ले, पर ये थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए करें क्या, ये है तो इसे थोड़ा सा ऐसे उठाया और यहाँ से ऐसे दबा दो। देखिए अब हमारा ये इतना हो चुका है। अब करना क्या है, दूसरे साइड से भी यही करना है। ऐसे ये मिलाया, फिर ऐसे ऐसे उठ रहा है, इसे ऐसे दबा दिया। अब दूसरी साइड से भी ये ऐसे है, इस तरफ से भी इसे ऐसे कर दिया। अब इस तरफ से करेंगे, ऐसे ये दबा दिया। अब आप देख रहे हैं ये उठ रहा है ये चीज़, तो ये अच्छा नहीं लगता। इसको ठीक करने के लिए करना क्या है, ये जो है इसे इधर ऐसे मिलाएंगे, इधर इधर करके, और इधर ऐसे फोल्ड कर दिया। अब देखिए ये तब भी उठ रहा है, तो हम इसे इसकी पॉकेट में घुसा देंगे। ऐसे है, इसको ऐसे पकड़िए, थोड़ा सा ऐसे करके खोल दीजिए। खोलने के बाद ये होगा, इसे ऐसे करके डाल दीजिए। देखिए कई बार ऐसे निकल जाता है, तो अच्छे से पकड़ के ये हो गया। ऐसे अंदर डालिए, ऐसे फोल्ड कर दिया और ये हो गया। ठीक है, अब इस साइड का भी हम ये करेंगे, यहाँ से ऐसे फोल्ड कर दिया। ठीक है, अब फिर हम इसे ऐसे मिलाएंगे। देखिए ऐसा इस तरह से अंदर जाता है। अब हम इसकी ऐसे पॉकेट खोलेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार चीज़ है। फिर हम इसे ऐसे अंदर डाल देंगे। ये जैसे देखिए अंदर जा चुका है। फिर दूसरी साइड से भी ये करेंगे। देखिए इसमें भी पॉकेट है और इसमें भी पॉकेट है।
फिर इसको ऐसे करा, इसकी तरह। धीरे धीरे आपको ये बड़ा आसान लगने लगता है। जैसे मैंने कई बार बनाया है तो मेरे लिए ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आपके लिए ये थोड़ा मुश्किल होगा। अब फिर इसको ऐसे इसकी पॉकेट में डाल दीजिए। अब इसके बाद ये खोलिए, फिर से पॉकेट डालिए। ये जब डल जाएगा अच्छे से तो इसे ऐसा करके दबा दीजिए। देखिए कई बार ऐसे ये निकल रहा है तो इसको ऐसे अंदर की तरफ डालिए और ये हो गया। ठीक है, अब इस साइड का भी ऐसे ही करेंगे। ये ऐसे फोल्ड करा, ठीक है। अब इसके बाद ये ऐसे फोल्ड कर दे, देखिए ऐसे आ गया। अब इसकी भी पॉकेट खोलिए और ऐसे अंदर डाल दीजिए। अंदर डाल दिया। अब देखिए यहाँ पे एक ओपनिंग होती है ऐसे, यहाँ से हवा जाती है। मैं आपको एक बार भर के दिखाता हूँ। ऐसे पकड़िए और इधर इधर अपना मुंह डालिए और ऐसे भरिए। मैं एक बार भरता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। देखिए भरने के बाद ये कुछ ऐसा लगता है, ऐसा। आप इसके अंदर पानी भी भर सकते हैं, पर गारंटी नहीं है कि पानी इसके अंदर रहेगा। ये एक आसान तरीका है बनाने का। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please subscribe my channel. Subscribe करने का बटन ठीक मेरी वीडियो के नीचे है और एक थम्स अप का बटन ऐसा होगा, उसे भी दबा दीजिए। Thank you and have a nice day.